बढ़िए अभी वॉड़ों को खोल के बतला रहे हैं तो एक बार फिर आपका अड्रेस बतला रहे हैं हिदराबाद में कहां पर है हिदराबाद में खिस्मतपूर बल्लागोडा जागिर नियर टाइम स्कूल और मैप पर भी गूगल मैप पर मिलेंगा तो आपको मिल जाता है तिलंगा ना इस्ट्रक फार्म सर्च करने से आजाएगा ठीक है अभी यह दो स्टैलियन से क्या डीट कि उसकी हाइट कितनी है और नेक प्रोफाइल भी अच्छी है इसके टाइट है बिल्कुल शांदर और प्यूर मारवाड में यह वाला अब वह साइड आई अब इस्टैलियन घोड़े है और थोड़े से गरम भी रहते हैं लेकिन अपना रुआप बतलाने के लिए जब एक स्टैलियन दुसरे स्टैलियन के सामने आते हैं आप देखिए यह भी मारवाड के अंदर क्या है और क्या है और 63 है उमर भी 63 है यह च्छे साल पांस से शो स सब्सक्राइब करें दोनों की चालू है पिशली वीडियो में कोल्ड भी था देखिए जो बहुत अच्छी हाइट में था बिल्कुल तैयारी भी अच्छी है इनके साथ में थोड़ा एक बार राइडिंग देख लेंगे लॉंग की बढ़िए चाल अच्छी है इसके अंद सब्सक्राइब की आप देखिए चाल इसकी और एक रुआब है चैरे के अंदर भी बहुत खुब्सरों है ठीक है बैट जाए आप यह देखिए आप चारो पैर साफ है इसके कहीं पर कोई प्रॉब्लम अगरा नहीं है कुछ भी एकदम साफ है यह गोड़े के अंदर भी चाल है बिलाल भाई खुला पंचकलिया ने देखिए एकदम साफ चारो पैरों में सॉक्स है चेहरे के ब्लेज अच्छा इसका यह देखिए आप इसकी मस्ती चाल वगरा रेडिंग वगरा बहुत अच्छा करता है बिलकुल साफ और चारो पैरों में देखिए इसके भी कोई प्रॉब्लम नहीं है यह भी साफ है पैर के अंदर कहीं सुजन नहीं है एकदम किलियर जबके सफर से थके हुए घोड़े बिलकुल नियू स्टॉक है उसके बावजूद भी अच्छे है इसके बाद में और कौन से है अपते पास और दो स्टैलियन और भी देख लेंगे चली नेक्स में इसके अंदर और तीन गोड़े बतलाने वाला हों में जैसे आप कंटिन्यू वीडियो में देख रहे थे पहले दो देखे फिर उसके बाद यहां पर यह अगर क्या डीटेल से इसकी और यह भी 64 में 64 स्टैलियन है सिक्सियर्स ओल्ड स्टैलियन है और कान मगरा साफ है मार बाहर बाड़े बैप वाइट वाइट पैचे से इसको गोल्ड़ेन है और यह अगर जीन दाल देंगे तो इखेंगे ने बिल्कुल साफ एकी कलर के गोड और यह एक संजाब है आपके पास यह इसकी बटला ही तीनों की राइडिंग एक साथ ही देख लेंगा यह कुमेद घुड़ा है यह एक स्क्रैशे से वह तो बाल आई जाएंगे बिलकुल अभी 63 हाइट में टूटीथ है उनली मारवाड घुड़ा है बेटे इदर घुड़ा बतला 63 हाइट के अंदर स्रिफ टूटीथ है और मारवाड है देखिए कुमेद कलर है एक दम साब जैसे इंगलिश होडसे देख जालाओंगा मैं यह देखिए अब चाल देख सकते हैं इसकी एक दम साफ चाल के अंदर अगर अगर यह वारा स्टालियन यह भी राइडिंग का रेडी है देखिए एक दम गोल्ड़न कलर के बाल टेल भी गोल्ड़न है इसकी आइड बहुत अच्छी है में और पर इस्ट् के बाल बड़े भी है वह बहुत रुप्सुरत है चलने में बहुत भारी को बिल्कुल और थड़ा और थारगरा हुआ है यह भी चाल शुरू कर रहा है पीछे का भी लिद्धा है यह लड़का है वो व वैशी उसके चाल ज़ाने ज़ाने बहुत खाहईश है जी जी आप ही कोई एक गोड़े की गैलप बतलाई है आप कौन से गोड़े की बतलाएंगे इसमें गैलप जोड़ा ओमर यह देखें आप जो हैदराबार में अक्सर लोग पसंद करते गैलप की स्पीड यानि वह ज्यादा जो स्पीड से चलते गोड़े वह गैलप होते और घोड़ों का शौक बहुत ज्यादा बड़ा शौक है लेकिन हर कोई कर भी सेक्टिव प्राइस रेंज एवेलेबल मिल जाएंगे आप लोगों को कम प्राइस के भी घोड़े मिलेंगे हाई प्राइस में भी मिलेंगे साइजेस वगर अच्छे हैं एक लाग रुपे तक है एक लाग से पांस लाग तक की रेंज है तो इतनी हाइड भी तो नहीं मिलेंगे ना वह गोड़ों के अंदर यह सारे घोड़े हाइटेड है और एक एक इंच गोड़े की जब हाइड बढ़ती उतना प्राइस बढ़ते रहता देखें ठीके चलिए इसकी राइडिंग बतल चलने के अंदर भी कान अपने मिलाके ही रख रहा है कॉलिटी अच्छी है और कुमेट कलर है एकदम साफ है क्या हीट बटलाए थे आप इसकी 62 प्लस आएंगा है 63 पकड़ी आवों और कंडिशन लो हो गया बहुत अच्छा था इसके फोड़ो गरा है मेरे पार बिलकुल चलिए ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियोज बताऊंगा मैं आप लोगों को चैनल को लाइक सस्क्राइब शेयर करिए ठैंक्स फर वाचिंग तक्यू